हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सब लोग? उम्मीद है सब ठीक होंगे। आज मैं बनाने जा रही हूँ कीमा आलू मटर। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। तो इसके लिए देखिए, मैंने यहाँ पे कुकर में वन फोर्थ कप ऑयल लिया है, इसे गर्म कर दिया मैंने। अब यहाँ पे मैंने एक तेज़पत्ता लिया है, एक दालचीनी का टुकड़ा थोड़ा सा, दो इस तरह से, और एक इलायची। तो इसमें पहले मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा ज़ीरा पाउडर, अखा ज़ीरा। तो ये है हाफ़ टी स्पून। इसमें ये गरम मसाले डालती हूँ मैं। यहाँ मैंने दो प्याज ली है बड़ी साइज़ की, तो ये फाइनली चॉप करके मैंने इस तरह से लिए है इसे। तो ये भी इसमें मैं ऐड कर रही हूँ। प्याज को अच्छे से हमें फ्राई करना है लाइट गोल्डन ब्राउन होने तक। प्याज देखिए इस तरह से लाइट गोल्डन ब्राउन हो गई है। अब मैं इसमें क्या डालूँगी, अदरक लहसुन का पेस्ट। ठीक है, तो ये है पेस्ट मैंने लिया है यहाँ पे one table sorry two tablespoon. कीमे में थोड़ा सा ज़्यादा डलता है, थोड़ा अच्छा कीमा बनता है, फिर थिक बनता है। यहाँ पे टमाटर डाल रही हूँ मैं, दो मीडियम साइज़ का चॉप किया हुए ये डाल रही हूँ। अब इसमें मैं मसाले डालूँगी। कश्मीरी चिल्ली पाउडर है जो है वन टेबल स्पून। हल्दी ली है मैंने हाफ टी स्पून। धनिया और ज़ीरा पाउडर वन टीस्पून, एक एक मतलब डालना है। एक टीस्पून धनिया पाउडर, एक टीस्पून ज़ीरा पाउडर। नमक डाल रही हूँ अपने टेस्ट के हिसाब से डालिए। अभी मसाला अच्छे से थोड़ा भून गया है पाँच मिनट। अब मैं इसमें खीमा डालूँगी। मटन का खीमा लिया है मैंने ये हाफ़ के जी, तो ये मैं इसमें ऐड कर रही हूँ।
खीमे को मैं इस तरह से पाँच से दस मिनट तक इस तरह से भूनूँगी। देखिए, इस तरह से मैंने खीमे को 10 से 15 मिनट तक भूना है। ठीक है, अब मैं इसमें डालूँगी, यहाँ पे देखिए मैंने थ्री टेबल स्पून तक दही लिया है, तो ये मैं इसमें डाल रही हूँ। इससे अच्छा टेस्ट आता है काफ़ी, तो ये ज़रूर डालिए आप। मैं खीमे को इस तरह से पहले इसलिए भून के लेती हूँ क्योंकि हम मैं इसको कुकर में बना रही हूँ। ठीक है, तो क्या होता है कि हम जब आलू और मटर में जब ऐड करूँगी इसमें तो इनको गलने के लिए ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, ये एक या दो सीटी में गल जाएँगे। बट अगर ये खीमा अगर हमारा भुना हुआ नहीं रहेगा तो फिर ये कच्चा रह जाएगा, वो गल जाएँगे लेकिन ये कच्चा रह जाएगा। इसलिए इसे पहले अच्छे से इस तरह से भुनाई कर दीजिए इसकी, कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए, तो फिर अच्छे से कीमा भी हमारा गल जाएगा, इसका जो कोई स्मेल होगी, रॉ स्मेल होगी, वो भी चली जाएगी और हमारे आलू और मटर गल जाएँगे ऐसे ही। अब मैंने यहाँ पे कटे हुए आलू लिए हैं, ये बड़ी साइज़ की एक आलू थी वो मैंने लिए है, तो इस तरह से मैंने चॉप करके इसमें मैं डाल रही हूँ, इस तरह की क्यूब्स में मतलब। तो आलू आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा ले सकते हैं, अपनी मर्ज़ी। और यहाँ पे मैंने हाफ कप मटर लिया है, तो ये भी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कीजिए। इसे अच्छे से हम मिक्स करते हैं पहले दो तीन मिनट के लिए। इसमें मैं थोड़ी सी कोतमीर भी ऐड करती हूँ इस टाइम पे, इससे अच्छा टेस्ट आता है फिर। बस ये अच्छे से फ्राई हो गया है दो मिनट। अब मैं इसमें डालूँगी पानी। तो पानी मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ एक कप।
ठीक है, इस तरह से मैंने एक कप इसमें पानी डाल दिया है। तो बस अभी इसकी लीड लगा के हमें इसे कुक करना है एक या दो सीटी तक। इस तरह से देखिए मैंने दो सीटी लेकर इसे पकाया है। अब मैं इसमें डालूँगी गरम मसाला पाउडर, जो है हाफ़ टी स्पून। तो इस तरह से मिक्स करके इसे अब थोड़ा सा दो मिनट तक इसे पकाएँगे। अब इसमें मैं हरी मिर्ची डालूँगी दो और थोड़ा सा कोतमीर। तो खीमा आलू मटर बनकर तैयार है, इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। I hope आप लोगों को रेसिपी पसंद आई होगी। मेरी रेसिपी अच्छी लगी है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.